तो आपका हमारे चैनल क्रिक्ट एक्सपर्ट में स्वागते हैं तो तो आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आप भी अपने M.I.Band को अपने Bluetooth से कनेक्ट कर रहे हो और यह problem आ रही है कुण नोट पियर तो इस problem को कैसे आज की वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो पुसंदा वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल क्रिक्ट एक्सपर्ट को सब्सक्राइब करें ऐसी नए-नए इंफ्रमेटिव वीडियो देखने के लिए तो चलिए इस वीडियो को शुरू कि जाए सबसे पहले कि अगर आपको अपनी डिवाइस की सेटिंग उसको बन कर लेना है जाना पर ब्लूटोथ वाले सेकशन पर और यहां पर जाना है इदिशनल सैटिंग पर लिखाओ ऑगा शो डिवाइस ब्लुटूथ डिवाइस विडाउट मैक तो इस वाले सेक्चिन को ओन करने के बाद यां वाल नब्ल रच तो रहे हैं और यहां पर यहां पर गयाक सारी जो setting उनंको कर देना है और कोई भी हमर बोर कई इसके बाद धिर से हमें क्योंकि पैर करना है तो मिंधुमर्स के बाद हम यहां पर फेas if also स्क्रोल करना है और नीचे हमें जाना एक ऐस्ट वाले संसनुपिए अपस वाले सेक्षिन पर जहने के बाद सेर्श करना έ ones Tous तो यहां पर यह सबया पे storage का clear catch और clear data कर दीजएगा और यह सब करने के बाद यहां से back आ जाएगा और back आने के बाद apps permission पे जाना है और सारी permission one by one enable कर देनी है कोई भी permission यहां पे deny नहीं करनी है इसे के बाद के करना है रस्ट्रिक data usage है उसको mobile data off कर देना है और फिर मोवाल डाटा ओन करने एक मिनिट बाद यह सब शैटिंग करने के बाद आपने डिवाइस को रिस्टाट कीजिएगा और रिस्टार्ट करने के बाद पांच मिनिट बाद फिर से ट्राइट कीजिएगा प्रोब्लम है वो सोल वह जाएगी तो कैसे लगी वीडियो आपके वीडियो पसंदा वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल क्लिक टेक्सपर्ट को सब्सक्राइब करें आपके नहीं नहीं वीडियो देखने लिए